उन्नीस में हरियाणा विधानसभा में कुल इक्यासी विधानसभा सीटें थी, जो अब बढ़कर नब्बे हो चुकी हैं। उन्नीस के हरियाणा विधानसभा चुनाव में कुल तैंतालीस लाख सतासी हजार नौ सौ अस्सी मतदाता थे, जो इस बार के विधानसभा चुनाव में चार गुना से ज्यादा बढ़कर एक करोड़ बयासी लाख अट्ठानवे हजार सात सौ चौदह हो चुके हैं। मतदाताओं की संख्या बढ़ने की वजह से पिछले बावन साल में हरियाणा में मतदान केंद्रों की संख्या में भी चार गुना से ज्यादा बढ़ोतरी हुई है। उन्नीस सौ सतासठ में हुए हरियाणा विधानसभा के चुनाव में कुल चार हजार सात सौ इकतालीस मतदान केंद्र थे, जबकि इस बार होने वाले विधानसभा चुनाव में मतदान केंद्रों की संख्या बढ़कर उन्नीस हजार चार सौ पच्चीस हो गई है। साल उन्नीस सौ सतासठ में बनी थी कांग्रेस सरकार। जी हां, साल दो हज़ार चौदह में खिला था कमल। उन्नीस सौ सतासठ के हरियाणा विधानसभा चुनाव में इक्यासी विधानसभा सीटों में से अड़तालीस सीटों पर कांग्रेस के प्रत्याशी जीते थे, जबकि सोलह सीटों पर निर्दलियों की जीत हुई थी। बारह सीटों पर भारतीय जनसंघ के प्रत्याशी जीते थे और बाकी पांच सीटों पर अन्य दलों की जीत हुई थी। दो हज़ार चौदह में हुए हरियाणा विधानसभा चुनाव में राज्य की नब्बे विधानसभा सीटों में से सैंतालीस पर भारतीय जनता पार्टी, पंद्रह पर कांग्रेस, उन्नीस पर इंडियन नेशनल लोकदल, पांच पर निर्दलीय और बाकी सीटों पर अन्य दलों के प्रत्याशी जीते थे। भाजपा और कांग्रेस में बताई जा रही है टक्कर। जी हां, इस बार के हरियाणा विधानसभा चुनाव में मुख्य टक्कर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच बताई जा रही है, जबकि इंडियन नेशनल लोकदल और उसी से निकली जननायक जनता पार्टी का भी अच्छा प्रभाव रहेगा। पहले चुनाव में विधानसभा पहुंची थी चार महिलाएं। जी हां, हरियाणा में पुरुष महिला अनुपात अन्य राज्यों के मुकाबले काफी खराब है, लेकिन हरियाणा की महिलाओं की राजनीति में एंट्री की शुरुआत पहले चुनाव से ही हो गई थी। उन्नीस सौ सतासठ के हरियाणा विधानसभा चुनाव में आठ महिलाओं ने चुनाव लड़ा था, जिनमें से चार महिलाएं विधायक बनी थी। उस समय नांगल विधानसभा सीट से लखवती, इंद्री विधानसभा सीट से पी देवी, कैथल विधानसभा सीट से ओम प्रभा, ओ प्रभा और रेवाड़ी विधानसभा सीट से एस देवी ने चुनाव जीता था। ये चारों कांग्रेस के टिकट पर विधानसभा पहुंची थी। साल दो हज़ार चौदह के हरियाणा विधानसभा चुनाव में सत्तर महिलाओं ने चुनाव लड़ा था और तेरह महिलाएं विधायक बनकर विधानसभा पहुंची थी। हमारी खास रिपोर्ट।